सभी साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सभी को राधे राधे, सभी को जय श्री राम। मैं आपका रीजनिंग एजुकेटर नितिन पांडे आप सभी का इस इवेंट में आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आप सभी को यह पता है कि आज SSC CGL 2024 की प्री के लगभग, या लगभग कहूं या कंफर्म कहूं, या कंफर्म ही मान लीजिए, क्योंकि आज आधे दिन के एग्जाम्स हो चुके हैं। यानी कि जो डेट उन्होंने सिलेक्ट की थी कि इस कैटेगरी, इस डेट के से इस डेट के बीच में एग्जाम कराए जाएंगे, तो आपके एग्जाम 9 सितंबर से चालू हुए और आज 17 सितंबर हो चुकी है। यानी कि आपके 9 दिन बीत चुके हैं पूरे, आपका आधा एग्जाम्स निकल चुका है और आधे लोग एग्जाम देके आ चुके हैं। अब आज का जो पेपर था 17 सितंबर, उनका पेपर कैसा रहा, शिफ्ट वाइज हम पूरी जानकारी आपको देंगे और पूरी जानकारी जो है प्रोवाइड आज जो मैंने की है वो 1 2 3 4 लोगों से नहीं, कई सारी कैंडिडेट से मैंने ये पूरा डेटा कलेक्ट किया है। और इस पे डेटा कलेक्ट करने के बाद शिफ्ट 1, शिफ्ट 2 और शिफ्ट 3 के अंदर कैसा रहा आज का पेपर, रीजनिंग कैसी थी, मैथ्स कैसी थी, इंग्लिश कैसी थी, जीके जीएस कैसी थी, इस बारे में हम पूरी चर्चा करने वाले हैं विस्तार से। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि वीडियो को स्किप नहीं करेंगे तो पूरी जानकारी आपको मिलेगी। साथ ही साथ ये ध्यान रखिएगा, हम चैनल को सब्सक्राइब करने की बात इसलिए कह रहे हैं कि आने वाले जितने भी एसएससी से रिलेटेड वीडियो होंगे आपको सबसे पहले आपको इसी चैनल के माध्यम से पूरी जानकारी आपके सिलेक्शन तक, चाहे वो सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, एमटीएस हो या फिर अन्य कोई गवर्नमेंट एग्जाम, उसकी पूरी जानकारी इंफॉर्मेशन आपके यहां पर आपको इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से पहुंचाते रहेंगे। तो जनता जनार्दन की जय, और शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो का। यहां पर अगर हम बात करते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से सुनिएगा और इस ध्यान से इस चीज को देखिएगा कि जैसे कि अगर हम बात करें जन, जनरल इंटेलिजेंस, तो जनरल इंटेलिजेंस जो आपकी रीजनिंग है, इस रीजनिंग में अगर हम बात करें आज के डिफिकल्टी लेवल का, और डिफिकल्टी लेवल की हम बात किसमें कर रहे हैं, शिफ्ट 1 में। आज का जो शिफ्ट 1 का जो analysis है रीजनिंग का, इजी टू मॉडरेट रहा है। अगर हम बात करें नंबर ऑफ क्वेश्चन अटेम्प्ट की, तो लोगों ने मिनिमम 19 क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं और मैक्सिमम 22-23 क्वेश्चंस पर पहुंचे हैं। तो 19 से 22 क्वेश्चन जो है ये कैटेगरी रही है। 19 से 22 क्वेश्चंस की कैटेगरी मैं यहां पर ये कह सकता हूं कि 19 से 22 क्वेश्चंस की कैटेगरी जा रही है। बात करते हैं हम यहां पर जनरल अवेयरनेस की, जिसको बोलते हैं जीके जीएस। शिफ्ट 1 में पेपर आपका जीके जीएस का मॉडरेट ही रहता है।
क्योंकि आपको पता है कि जीके जीएस आपका इतना ज्यादा लेंथी प्रोसेस है, इतना लेंथी सब्जेक्ट है कि आप कितना पढ़ें, कहाँ छोड़ें, क्या करें, ये चीज समझ नहीं आती। तो पेपर कुल मिला के जीके जीएस का मॉडरेट रहा है, बहुत हाई भी नहीं था। अगर हाई होता है तो फिर 8 9 10 क्वेश्चंस ही कर पाते हैं आप लोग। लेकिन यहां पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस की अगर हम बात करें तो आज के फर्स्ट शिफ्ट में लोगों ने 17 से 20 क्वेश्चन तक अटेम्प्ट किए। मिनिमम 16-17 क्वेश्चंस मैक्सिमम लोगों ने अटेम्प्ट किए। ये बात कर रहे हैं उनकी जिनकी सिलेक्शन इस बार प्री में होना है। अब जिनका सिलेक्शन होना ही नहीं तो कहेंगे मेरे तो 12 क्वेश्चन हुए, तो वो नहीं। जिनका प्री में इस बार सिलेक्शन होना है उन्होंने 17 क्वेश्चन से 20 क्वेश्चन तक जीके जीएस में किए हैं। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करता हूं तो ये पेपर आपका मॉडरेट लेवल पर रहा है। इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करूं तो मॉडरेट लेवल पे कैलकुलेटिव भी थी और कुछ क्वेश्चंस आपके अच्छे खासे लेवल के पूछे गए थे। 16 से 18 क्वेश्चंस आपका रहा है आज के मैथ्स के सेक्शन का, यानी जीके जीएस का पोर्शन थोड़ा सा आपने बढ़ाया है, मैथ्स के सेक्शन में थोड़ा सा डाउन हुए क्योंकि कैलकुलेटिव पोर्शन ज्यादा देखने को मिल रहा है और मैथ्स कहीं ना कहीं आपकी थोड़े क्वेश्चंस आपके हार्ड भी देखने को मिले हैं। बात करते हैं इंग्लिश की। इंग्लिश एज यूजुअल आपकी हर बार की तरह इस बार भी इस शिफ्ट में इजी I है। क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने वालों की संख्या जो है वो 20 से 23 है। अगर हम बात करें आज के टोटल क्वेश्चंस की कि टोटल क्वेश्चंस कितने रहे हैं, पैटर्न जो रहा है आज का तीनों शिफ्ट में, उसकी पहली शिफ्ट की जब मैं बात कर रहा हूं तो पूरा पैटर्न जो आपका रीजनिंग, मैथ्स, इंग्लिश, जीके, जीएस का जो रहा है वो इजी टू मॉडरेट रहा है। हाई लेवल पर कोई भी पोर्शन आपको देखने को नहीं मिला। इसमें जो अटेम्प्ट की बात करूं तो 78 से 83 क्वेश्चंस अटेम्प्ट देखने को मिल रहे हैं, यानी 78 टू 83 क्वेश्चंस अटेम्प्ट। मैं फिर बात कर रहा हूं 78 टू 83, मेरे वर्ड्स पे ध्यान दीजिएगा, अटेम्प्ट not a correct. अब 78 क्वेश्चंस किसी ने किए हैं और 78 क्वेश्चन मान लो 4-5 उसके क्वेश्चन गलत हो जाते हैं तो फिर भी 72 73 क्वेश्चंस बचेंगे और उसके 6 क्वेश्चन में डेढ़ नंबर और कट जाएगा, तो लगभग 70 72 के बीच में उसके क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो वो मेंस में लग जाइए, तैयारी करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि यही मौका है आपके पास मेंस में तैयारी करने का और 2 महीने को अच्छे से कवर करने का। इसके बाद मैं बात करता हूं शिफ्ट 2 की। शिफ्ट 2 जो आपका पेपर रहा है आज का, शिफ्ट 2 में बात करता हूं रीजनिंग की, तो रीजनिंग आपकी इसमें मॉडरेट रही है, यानी इजी नहीं आई है। शिफ्ट 2 में रीजनिंग आपकी मॉडरेट लेवल पे रही है, यानी इजी लेवल देखने को नहीं मिला जैसे कि पहले शिफ्ट में और पहले के एग्जाम में देखने को मिली थी रीजनिंग। इसमें अगर हम बात करें तो रीजनिंग के कुल क्वेश्चन जो है लोगों के 16 से 18 और किसी की बहुत अच्छी रीजनिंग है तो 20-21 क्वेश्चन पे पहुंच गया, वरना मैक्सिमम अटेम्प्ट आज का यही रहा है रीजनिंग के अंदर। सबसे कम क्वेश्चंस अगर मैं बात करूं तो आपको रीजनिंग सेक्शन के अंदर ही देखने को मिले हैं। इसके बाद अगर हम बात करें जनरल अवेयरनेस जो आपकी इजी टू मॉडरेट रही है, इसमें इजी क्वेश्चंस भी थे, मॉडरेट भी थे और 3-4 क्वेश्चन आपके अच्छे खासे लेवल के भी थे जो छोड़ने वाले थे। लेकिन यहां पर अगर हम बात करें अटेम्प्ट जो है इसमें 19 से 21 का रहा है।
क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो है आपका मैथ्स, ये पोर्शन आपका इजी टू मॉडरेट था, इसमें 18 से 20 क्वेश्चन लोगों ने अटेम्प्ट किए हैं। इंग्लिश की बात करता हूं तो इंग्लिश आपकी इजी रही है, यानी कि हर बार की तरह इस बार में भी इंग्लिश आपको इजी देखने को मिली है और 20 से 22 क्वेश्चन लोगों ने अटेम्प्ट किए हैं। इसमें अगर मैं बात करूं तो आपका जो पेपर का जो लेवल रहा है, पेपर का जो लेवल रहा है तीनों ही शिफ्ट में इजी टू मॉडरेट रहा है। लोगों ने अटेम्प्ट जो किए हैं क्वालिफाई करने के लिए वो 80 से 86 क्वेश्चन तक पहुंचे हैं। अब 80 का आंकड़ा, 85 का आंकड़ा एक बड़ा आंकड़ा है, लेकिन पेपर का लेवल भी ऐसा ही रहा है। अब पेपर का लेवल जब इजी होगा तो ये बताओ कि आप मेहनत करके गए हो तो आप तो 100 क्वेश्चन करके ही जा रहे हो ना, 100 क्वेश्चन करने जा रहे हो, 100 क्वेश्चन में अगर 80 85 क्वेश्चन करके आ रहे हो तो पेपर का लेवल इजी है, तो इसका मतलब है कि नॉर्मलाइजेशन जो होगा वो आपकी शिफ्ट में कम लगेगा। ये मैं आंकड़ा जो बता रहा हूं स्टूडेंट के बिहाफ पर बता रहा हूं, ये ध्यान रखिएगा। और पेपर का जो analysis है एक दो लोगों से नहीं, कम से कम कई सारी कॉल्स पे कई सारे स्टूडेंट से बात करके ये आंकड़ा लिया गया। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं नेक्स्ट शिफ्ट की, तो आपका शिफ्ट नंबर तीन, शिफ्ट नंबर तीन की मैं बात करता हूं। शिफ्ट नंबर तीन जो था, डिफिकल्टी लेवल आपका रीजनिंग का इजी टू मॉडरेट रहा, यानी इसमें आपका पेपर इजी भी था मॉडरेट भी था, इसलिए नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहां पर बड़े हैं और 20 से 22 क्वेश्चन लोगों के आसानी से हुए हैं। जनरल अवेयरनेस की बात करूं, जनरल अवेयरनेस पहले शिफ्ट को छोड़कर बाकी सभी में इजी टू मॉडरेट रही है, यानी इजी क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिले हैं। जैसे कि पहले आपके जो तीन चार दिन के अंदर एग्जाम हुए थे उसमें पता नहीं कहां कहां से क्वेश्चन पूछे गए थे, वो अब थोड़ा सुधार किया है उन्होंने। अब पेपर तो देखो पहले ही बना लिया होता है, हो सकता है कि पहले डराने के लिए, लोगों को दिखाने के लिए पेपर इस तरह का लेवल का आ रहा है, और फिर बाद के पेपर जो है वो थोड़ा सा अब अब आपकी जीके जीएस अब ठीक आ रही है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करूं तो लोग 18 से 20 क्वेश्चंस करके आ रहे हैं। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करूं, फिर से आपका मॉडरेट सेक्शन देखने को मिला। जैसे सेकंड शिफ्ट की अगर मैं बात कर रहा था, सेकंड शिफ्ट में आपको इजी टू मॉडरेट मिली थी, लेकिन इस सेक्शन में मैथ्स आपको मॉडरेट लेवल पे देखने को मिली और क्वेश्चंस आपके 17 से 19 अटेम्प्ट इसमें हो पाए हैं। बात करें इंग्लिश आपकी हमेशा तीनों ही शिफ्ट में इजी रही है, इसमें क्वेश्चन जो है अटेम्प्ट वो 21 से 30 23 तक हुए हैं। टोटल की बात करूं तो आज का पेपर जो analysis है आपका तीनों शिफ्ट का वो इजी टू मॉडरेट ही रहा है। तीनों ही शिफ्ट में जो आपका ओवरऑल रहा है वो ओवरऑल इजी टू मॉडरेट रहा है। इसमें 78 से 84 क्वेश्चंस लोगों ने अटेम्प्ट किए हैं। तो कुल मिला के मैं ये कह सकता हूं कि अगर आपके 80 अप्रॉक्स, अगर आपके 80 अप्रॉक्स क्वेश्चंस अगर आपके सही हैं, 80 अप्रॉक्स क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए हैं, मैं अपने वर्ड को सुधारना चाहता हूं कि 80 प्लस क्वेश्चंस करेक्ट नहीं, 80 के आसपास क्वेश्चंस आपने अगर अटेम्प्ट किए हैं और मैक्सिमम उसमें सही हैं, चार छह क्वेश्चंस अगर गलत भी हो जाते हैं तो भी आपका कट ऑफ क्लियर हो जाएगा। जिनके क्वेश्चन सही अगर 72, 73 क्वेश्चंस अगर सही हो रहे हैं टोटल अटेम्प्ट के बाद, तो मेंस की तैयारी में लग जाइए, क्योंकि मेंस में आपके पास केवल दो महीने का है। तो आज का पेपर का पूरा सार यही है कि मैक्सिमम जो सेक्शन आपको देखने को मिले वो इजी टू मॉडरेट, ओवरऑल एक्सपीरियंस जो मिला है वो easy to moderate. Questions attempt की बात करूं तो एवरेज 80 क्वेश्चंस का एवरेज गया है, क्योंकि अपर और, और लोअर सर्किट देखे, दोनों देखे जाएं तो बीच का जो आपका है वो आपका है 80 क्वेश्चंस का एवरेज। तो उम्मीद करते हैं कि ये सेक्शन आपको, ये सेशन आपको बहुत मदद देगा आने वाले शिफ्ट में। मैं एसएससी के उस बात का फिर भी समर्थन करता हूं, मैंने पेपर में एक बार भी ये डिस्कस नहीं किया कि क्या पूछा गया, रीजनिंग में क्या क्या आया, मैथ्स में क्या क्या आया, वो नहीं, केवल हमने लेवल को डिस्कस किया है कि लेवल इस तरह से आ रहा है, क्वेश्चंस आपके इतने होने चाहिए तो आप मेंस में लग सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए और सेशन में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाय बाय, टेक केयर सभी साथियों को, जय हिंद।